नमस्कार दोस्तों, आज मेरे यानी कि apoorva rajput के साथ आज आप कवर करने वाले हैं दक्षिण अमेरिका यानी कि South America. Places in news की इस सीरीज में हम लोगों ने एशिया को कवर किया। हालांकि जो एशिया है उससे रिलेटेड कुछ छोटी-छोटी वीडियोस मैं अभी आपको और दूंगी, जिससे थोड़ी सी और ज़्यादा संभावना है प्रश्न आने की। जहां तक सवाल है साउथ अमेरिका का, तो दोस्तों ये इतना कम देशों वाला महाद्वीप है कि यहाँ पर हर देश साल दो साल में न्यूज़ में आ ही जाता है। कुछ एक देश ऐसे हैं जो न्यूज़ में ना आए हों, बाकी सभी देश किसी ना किसी वजह से न्यूज़ में आ ही जाते हैं। तो हम जल्दी से इसको रिवाइज करेंगे और स्पेशली वो चीज़ें जो कि कुछ ज़्यादा ही न्यूज़ में रही हैं, जिनसे प्रश्न बनने की संभावना है, उन्हें भी कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जहां तक कहानी है इस दक्षिण अमेरिका की, तो आप देख सकते हैं कि ये उत्तर अमेरिका महाद्वीप के नीचे है। पनामा इस्थमस जो है, इसके बारे में मैं आप लोगों को अलग से वीडियो बनाकर जरूर बताऊंगी क्योंकि ये काफी ज्यादा न्यूज में रही थी। तो जो पनामा इस्थमस है वो दक्षिण अमेरिका और उत्तर अमेरिका महाद्वीप को एक दूसरे से जोड़ने का काम करती है। अब आप देख सकते हैं कि ये जो हमारी दक्षिण अमेरिका महाद्वीप है, इसके चारों ओर कौन-कौन से महाद्वीप हैं, कौन-कौन से महासागर हैं। तो यहां पर आप देख सकते हो, अरे पेन आ जा, यहां पे है अपना अटलांटिक महासागर, यहां पर है प्रशांत महासागर, ऊपर है उत्तर अमेरिका महाद्वीप और नीचे दक्षिणी महासागर। तो ये आप लोगों के लिए लिखा हुआ है कि इसके एक तरफ प्रशांत महासागर है और दूसरी तरफ अटलांटिक महासागर, नीचे अंटार्कटिक या जिसे दक्षिणी महासागर भी कहते हैं, और ऊपर है कैरेबियन सागर। अब दोस्तों, जैसे कि मैं आप लोगों से हमेशा कहती हूँ कि किसी भी चीज को पढ़ना शुरू करते हैं तो पहले उसका पॉलिटिकल मैप देखना चाहिए, फिर उसके फिजिकल मैप की तरफ बढ़ना चाहिए। अब यहां पर हम देख सकते हैं कि जो देश हमें सबसे पहले देखना है वो है फ्रेंच गुयाना। अब फ्रेंच गुयाना न्यूज में रहा था या नहीं दोस्तों, फ्रेंच गुयाना खुद अपने आप में न्यूज में रहे या ना रहे, लेकिन इसका जो कौरू है ये न्यूज में रहता ही है। आप देख सकते हैं ये जो हमारा दक्षिण अमेरिका महाद्वीप है ना, इस दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में ये यहां पे आपको देश दिखाई देता है फ्रेंच गुयाना। ये छोटा सा देश है फ्रेंच गुयाना। अब दोस्तों ये जो छोटा सा देश है फ्रेंच गुयाना, इसकी राजधानी क्या है? केन। फ्रेंच गुयाना की राजधानी क्या है? केन। अब ये जो फ्रेंच गुयाना है, इसमें जो चीज हमेशा न्यूज में रहती है वो है इसके में बसा हुआ एक स्थान फ्रेंच गुयाना का कोरू। आप जानते हैं कि हर देश के पास अपनी स्पेस एजेंसी होती है, जैसे हमारी इसरो, यूएसए की नासा, उसके अलावा जापान की जैक्सा। तो आप देख सकते हैं कि हर देश के अपने कुछ सैटेलाइट लॉन्च स्टेशंस भी होते हैं। जैसे हमारे सैटेलाइट्स के बारे में आपने अधिकांशतः सुना होगा कि वो श्रीहरिकोटा से लॉन्च होते हैं। बिल्कुल वैसे ही जो यूरोपियन यूनियन है, यूरोपियन यूनियन मतलब यूरोप महाद्वीप के 27 देशों ने मिलकर के जो यूनियन बनाई है, इसकी कहानी भी आपको जब हम यूरोप पढ़ेंगे तब मैं जरूर सुनाऊँगी। तो अब ये जो यूरोपियन यूनियन है ना, उनका जो स्पेस सेंटर, उनका जो सैटेलाइट लॉन्च स्टेशन है वो कोरू है। यहाँ से वो लोग क्या करते हैं, यहाँ से वो लोग अपनी जो सैटेलाइट है उन्हें लॉन्च करते हैं। अब सवाल उठता है कि पूरे यूरोप को छोड़कर वो यहाँ क्यों आए? क्योंकि भैया सैटेलाइट है, आप एक छोटा सा दिवाली का रॉकेट भी हर कहीं से लॉन्च नहीं करते, तो सैटेलाइट को लॉन्च करने के लिए कुछ उपयुक्त जगह चाहिए होती है। जहाँ तक कहानी है कोरू की, तो ये भूमध्य रेखा के पास है, जिससे कि अगर जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में हमें सैटेलाइट भेजना हो तो हम आसानी से भेज सकते हैं। दूसरी चीज, ये ओपन सी यानी कि खुले महासागर के करीब है, अटलांटिक महासागर है बिल्कुल पास में, तो अगर कभी कोई सैटेलाइट फेल होता है तो वो अटलांटिक महासागर में गिर जाएगा, रहवासी क्षेत्रों में कोई तबाही नहीं मचेगी। चलिए अब दोस्तों गुयाना के बाद मैं आपको बीच में एक देश है सुरीनेम, इसको छोड़ूँगी जो कि बहुत ज्यादा न्यूज में रहा है, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, और कम इंपॉर्टेंट वाला पहले बताऊँगी, दैट इज गुयाना। अब दोस्तों गुयाना जो है ना, ये अपने आप में काफी ज्यादा न्यूज में रहा था। जहाँ तक कहानी है कि गुयाना क्यों न्यूज में रहा, तो दोस्तों गुयाना और वेनेजुएला ये दोनों बराबरी से न्यूज में रहे हैं। क्यों? जैसे कहानी है आर्मेनिया और अजरबैजान की कि दोनों नागोर्नो काराबाख को लेकर लड़ रहे थे। जैसे कहानी है इजराइल पैलेस्टीन की, यरूशलेम को लेकर लड़ते हैं, भारत और पाकिस्तान कश्मीर को लेकर लड़ते हैं। वैसे ही दोस्तों हमेशा जो दो पड़ोसी मुल्क होते हैं ना, वो किसी ना किसी छोटे से स्थान को लेकर लड़ाई करते ही रहते हैं। जैसे फरगना वैली पढ़ाई है आपको, तो आप देख सकते हैं फरगना वैली किन किन देशों के बीच में है, कमेंट बॉक्स में बताओ अभी। अब आप देख सकते हो कि ये जो वेनेजुएला और गुयाना है, क्या इनके बीच भी किसी स्थान को लेकर के लड़ाई होती है? जी हाँ, लेकिन उससे पहले आप गुयाना और वेनेजुएला की लोकेशन ढंग से देख लो। ये हमारा दक्षिण अमेरिका, इसमें ये जो अभी आपने देखा ये पिंक कलर से जो बना हुआ है ये कौन है? फ्रेंच गुयाना। उसके बाद सूरीनेम है जो अभी मैंने आपको बताया नहीं, और उसके बाद है गुयाना। तो पहले पढ़ रहा है फ्रेंच गुयाना, उसके बाद सूरीनेम, फिर गुयाना, इस तरीके से ये है। और फिर इस गुयाना के बाजू में है ये बड़ा सा वेनेजुएला। वेनेजुएला कहाँ है? ये ये जो आपको हरे रंग से दिख रहा है। अब इन दोनों देशों के बीच में जिस क्षेत्र को लेकर विवाद है दोस्तों, वो क्षेत्र है ये गुयाना। तो इस गुयाना का इतना हिस्सा, ये वाला, ये जो हिस्सा है ना, इस पर वेनेजुएला और गुयाना दोनों ही अपना हक जताते हैं, जबकि असल में अभी ये गुयाना का है। आप देख सकते हैं कि ये है रिसोर्स रिच एस्क्यूबो रीजन। इस एस्क्यूबो रीजन के ऊपर ये जो वेनेजुएला और गुयाना है, यह दोनों ही देश अपना अधिकार दर्शाते हैं और इसको लेकर के दोनों देशों के बीच लड़ाई होती रहती है। तो ध्यान से देख लो भाई, एस्क्यूबो किसका है? सो गुयाना का है, लेकिन वेनेजुएला और गुयाना दोनों हमेशा इसको लेकर के लड़ते रहते हैं। अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो, देखो ध्यान से देख लो इस मैप को। इस मैप में आपको ये दिख रहा है फ्रेंच गुयाना, उसके बाद ये दिख रहा है सूरीनेम, उसके बाद ये है गुयाना। अब इस गुयाना में आप देख सकते हैं ये जो इतना हिस्सा है, दिस इज व्हाट, ये है हमारा एस्क्यूबो रीजन जिस पर वेनेजुएला अपना दावा करता है, ठीक है, ये बाजू वाला वेनेजुएला। तो आप देख सकते हो कि जहां तक बात है इस एस्क्यूबा की, तो एस्क्यूबा, एस्क्यूबा, एस्क्यूबा रीजन जो है ये एस्क्यूबा नदी के पश्चिम में है। अभी एस्क्यूबा नदी कहाँ है भाई, सीधी बात है, यहाँ पे है ये एस्क्यूबा नदी। इसी एस्क्यूबा नदी के पश्चिम का जो क्षेत्र है वो एस्क्यूबा रीजन कहलाता है, जो कि गुयाना और वेनेजुएला दोनों के द्वारा हमेशा विवादित रहता है। सो, अब हम चलते हैं दोस्तों, इन दोनों देशों को हमने देख लिया तो इनकी थोड़ी सी विशेषता देखने। जहां तक कहानी है वेनेजुएला की, सो इस वेनेजुएला में आप इस जगह को याद रखिए, लेक मैराकाइबो, लेक मैराकाइबो, और यहीं पर बंदरगाह भी है जिसको पोर्ट मराकाइबो बोलते हैं। तो वेनेजुएला में आपको जो एक चीज नहीं भूलनी है वो है मराकाइबो। ये मराकाइबो नाम की झील भी है और मराकाइबो नाम की बंदरगाह भी है, और इन दोनों के बीच जो विवादित क्षेत्र है वो क्या है, एस्क्यूबो। चलो अब चलते हैं दोस्तों उस देश को देखने जिसको मैंने थोड़ा सा आपके लिए छोड़ दिया था। तो ये जो देश है ये काफी न्यूज में रहा था, दिस इज सूरीनेम। क्या नाम है इसका? सूरीनेम। अब ये जो सूरीनेम है ना, इसको थोड़ा सा अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। क्यों? देखो पहले तो अपन नोट्स बना लेते हैं। हमने सबसे पहले पढ़ा दोस्तों फ्रेंच गुयाना। फ्रेंच गुयाना में वो चीज जो न्यूज में आ ही जाती है वो है यूरोपियन स्पेस एजेंसी का उनका लॉन्च स्टेशन, जिसका नाम क्या है? कौरू। ठीक, अब यहां पे हम आगे आए और फ्रेंच गुयाना के बाद अगला जो देश है वो हम अभी देखने जा रहे हैं सूरीनेम, और इसको अभी हमने देखा नहीं है। सूरीनेम के बाद दोस्तों उसके बाजू में जो अगला देश था वो कौन सा था? वो था हमारा गुयाना। अब जहां तक कहानी है गुयाना की, सो गुयाना में हम लोगों ने स्पेशल कुछ बहुत ज्यादा चीज नहीं देखी, लेकिन इसके बाद जो चौथा देश है वेनेजुएला।
अगर हम बात करते हैं इस वेनेजुएला की ना, तो दोस्तों वेनेजुएला में हमने ये देखा कि वेनेजुएला और गुयाना के बीच में एक जगह है जो कि बहुत विवादित है। वेनेजुएला और गुयाना के बीच में एक जगह है जो कि काफी विवादित है, और उस जगह का नाम क्या है? उस जगह का नाम है एस्क्यूबा। उस जगह का नाम क्या है? एस्क्यूबा। और ये क्या हो गया, स्लाइड आ गई, कोई ना, एस्क्यूबा फिर से देख ही लो, ठीक है। एस्क्यूबो बोलो, एस्क्यूबो बोलो, एस्क्यूबा बोलो, सेम ही बात है। एस क्यू बा, खुल जा सिम से, हमारे नोट्स खुल जा, कहाँ चले गए, खुल जा खुल जा खुल जा। लगता है सेल चले गए रिमोट के, सेल भेज दो यार। एस क्यू बा, आप लोगों से नहीं कह रही हूं। अब आप देख सकते हैं कि ये जो एस्क्यूबा है ये गुयाना और वेनेजुएला के बीच में है, ये खनिज समृद्ध क्षेत्र है, इन दोनों के बीच यह विवादित है। गुयाना में क्या कोई इंपॉर्टेंट चीज हम लोगों ने देखी? जी हाँ, क्या? मराकाइबो। मराकाइबो, मराकाइबो नाम की झील भी है और बंदरगाह भी है। और वेनेजुएला की खुद की राजधानी क्या है? कराकस। चलो अब हम बात करेंगे सूरीनेम की। जब हम बात करते हैं साउथ अमेरिका महाद्वीप की, तो यहाँ पे एक गुयाना और उसके बाजू में फ्रेंच गुयाना। हम याद करने के लिए समझ देते हैं कि ये दोनों भाई थे। अब क्या होता है ना, दो भाई, दो करीबी दोस्तों के बीच क्या कभी कोई लड़ाई हो सकती है जिससे इनकी सीमा साझा होनी बंद हो जाए? क्यों नहीं हो सकती? आप इतिहास में देख लीजिए, गुंडे मूवी में देख लीजिए, तो आप बिल्कुल ही देख सकते हैं कि गुयाना और फ्रेंच गुयाना के बीच लड़ाई काहे हो गई? सूरी की वजह से, सूरीनेम की लड़की की वजह से। गुयाना और फ्रेंच गुयाना की बाउंड्री साझा क्यों नहीं होती? सूरी की वजह से, सूरीनेम की वजह से, सूरीनेम की कन्या की वजह से ये दोनों बाउंड्री साझा नहीं करते। किसकी वजह से? सूरीनेम। इन सब में सबसे ज्यादा अगर कोई न्यूज में रहा है तो वह एस्क्यूबा है और फिर सूरीनेम है। जहां तक कहानी है सूरीनेम की, तो सूरीनेम के बारे में हमें कुछ चीजें पढ़नी पड़ेगी। देखो भाई, यहाँ पे गुयाना और फ्रेंच गुयाना दोनों सूरीनेम की वजह से सीमा साझा नहीं करते, दोनों के दोनों सूरीनेम की वजह से सीमा साझा नहीं करते, दोनों के दोनों जो हैं वो सूरीनेम की वजह से एक दूसरे से दूर हो गए। और जहां तक कहानी है सूरीनेम की, जब सूरीनेम से पूछा अरे सूरी तुम ये बताओ तुम हो किसकी, फ्रेंच गुयाना की या गुयाना की? तो सूरीनेम क्या बोली? सूरीनेम बोली मैं ना तो हूं गुयाना की और ना ही हूं फ्रेंच गुयाना की, बल्कि बल्कि दोस्तों इसने दोनों को क्या किया, पैर मार दिया। बल्कि इसने क्या कर दिया, दोनों को पैर मार दिया। क्या करी है? पैरा मारी। क्या मारी? पैरा मारी। कौन? वो। वो कौन? सूरी। पैरा मारी वो, पैरा, पैरा मारी किसको? दोनों को। पैरा मारी वो कौन? सूरी। ठीक है। और इसका पुराना नाम क्या हुआ करता था? तो दोस्तों इसका पुराना नाम हुआ करता था डच गुयाना। इसका पुराना नाम हुआ करता था डच गुयाना। तो क्योंकि ये दोनों गुयाना ब्रदर्स को बर्बाद करने आई थी, क्या बताएं, मतलब देख लो, ये फ्रेंच गुयाना, ये सूरीनेम और ये गुयाना। ठीक। सो क्या देखा हमने इसके बारे में? लग रहा है आज नोट्स अच्छे से बन नहीं पाएंगे, हम एक साथ पढ़ लिया करेंगे फिर नोट्स बनाएंगे, क्योंकि ये खुल नहीं रहा है हमारा नोट्स वाला पेज खुल गया। तो हम देख सकते हैं कि ये जो सूरीनेम है ना, इसकी राजधानी क्या है? इसकी राजधानी है पैरामरीबो। पैरा मारी वो, पैरा क्या उठा के मारी? पत्थर उठा के ना मारी, पैरा मारी वो, पैरा। कौन वो? सूरी। किसको मारी? अरे गुयाना और फ्रेंच गुयाना को, दोनों लड़ रहे थे। अब ये जो सूरीनेम है इसका पुराना नाम क्या हुआ करता था? डच गुयाना। ये देश काफी ज्यादा न्यूज में रहा था हमारे देश के प्रधानमंत्री और इनके नेता के बीच की मुलाकात की वजह से, और उसके पहले भी कई बार ये पिछले दो साल में न्यूज में आया है। सो, अगर मैं आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट बताऊं कि जो कुछ ज्यादा न्यूज में है, सो वो चीज है एक तो ये, ये और दूसरी चीज ये। क्या सूरीनेम लैंडलॉक है? बिल्कुल नहीं। कहां से लैंडलॉक होगा? तो किससे सीमा साझा कर रहा है ये? अटलांटिक महासागर से सीमा भी साझा करता है। अटलांटिक महासागर से सीमा भी साझा करता है। और अटलांटिक महासागर के अलावा और किससे सीमा साझा करता है? वही जिनको इसने लड़ाया है, गुयाना और फ्रेंच गुयाना से। चलिए अब, अब दोस्तों बात करते हैं हम अगले देश की। वेनेजुएला के बारे में आपने देख लिया। सो वेनेजुएला से आगे बढ़ते हैं, वेनेजुएला से आगे बढ़ते हैं। वेनेजुएला के बारे में याद रखिएगा कि वेनेजुएला सबसे बड़ा तेल भंडारक देश है। तेल बोले तो पेट्रोलियम की बात कर रही हूं। और अब हम बात करेंगे दोस्तों कोलंबिया की। किसकी? कोलंबिया की। अगर आप कोलंबिया को ध्यान से घूरोगे तो ये जो कोलंबिया है वेनेजुएला के बगल में, इसी के ऊपर है वो पनामा नाम का देश, जो कि एक स्थल संधि की भांति कार्य करता है।
तो यहाँ पर जो पूरा पानी भरा है ये अटलांटिक महासागर है और इस साइड जो पानी भरा है ये प्रशांत महासागर है। इसीलिए पूरे दक्षिण अमेरिका में एकमात्र देश है कोलंबिया, जो कि किस किस से सीमा साझा करता है? दोनों से। यहाँ वेनेजुएला से भी, सॉरी यहाँ अटलांटिक महासागर से भी और यहाँ पर प्रशांत महासागर से भी। ठीक है, अगर है कोलंबिया की कैपिटल की बात करें तो कोलंबिया की राजधानी है बोगोटा। कोलंबिया की राजधानी है बोगोटा। चलिए कोलंबिया से आगे बढ़ते हैं, अगले छोटे से देश को देखते हैं। कोलंबिया इतना न्यूज में नहीं था पिछले डेढ़ साल में, आ, उससे ज्यादा न्यूज में था इक्वाडोर। इक्वाडोर अच्छा खासा न्यूज में था। इक्वाडोर की जहां तक कहानी है तो दोस्तों इक्वाडोर की जो राजधानी है वो है क्योटो, का नाम है क्योटो। प्रभु क्योटो नहीं, जो हम क्योटो प्रोटोकॉल पढ़ते हैं ना, क्योटो जापान में है। क्योटो नाम का शहर जापान में है। ये क्या है? ये क्योटो नहीं है, ये क्योटो है। ये क्यू है, के नहीं है। ये क्या है? ये क्यू है, के नहीं है। अब आप देख सकते हैं कि जैसे हम लोग बात करते हैं भारत की, तो ये हमारा जैसे भारत है, तो हमारे भारत के यहाँ पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह और यहाँ पे लक्षद्वीप, भारत की महाद्वीप, भारत की मुख्य भूमि से दूर। बिल्कुल वैसे ही क्या किसी देश के अपने खुद के ऐसे आइलैंड हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं, है ना। किसके? इक्वाडोर के। ये जो हमारा इक्वाडोर है ना, इसके यहाँ पे कुछ आइलैंड्स हैं। क्या नाम है इनका? गैलापागोस। What? Galapagos. किसके हैं Galapagos island? So Galapagos island है इक्वाडोर के। यहाँ पर इस प्रशांत महासागर में गैलापागोस आइलैंड किसके हैं? इक्वाडोर के। जहां तक कहानी है ये अजीब से नाम के गैलापागोस। सो दोस्तों यहाँ पर एक टर्टल पाया जाता है, कछुआ पाया जाता है, सॉरी टर्टल नहीं पाया जाता, टॉर्टोइस पाया जाता है। There is difference between turtle and tortoise. यहाँ पर एक जियांट टॉर्टोइस पाया जाता है जिसको, जिसका नाम है गैलापागोस। तो आप देख सकते हैं उसी की वजह से इस आइलैंड को गैलापागोस आइलैंड के नाम से जाना जाता है, जो कि किसका है? इक्वाडोर का। अब सुनो भाई, यहां पर जो चीज न्यूज में रही थी वो क्या है? वो एक ऐसी जगह है जिसका प्रोनाउंसिएशन थोड़ा सा मेरी जुबान पर नहीं आता है, पर फिर भी आपके लिए मैं पढ़ देती हूँ, बाकी आप इक्वाडोर वालों से पूछ लेना कि करेक्ट प्रोनाउंसिएशन क्या है। This is Guayaquil, ठीक है, गुयायाक्विल। तो गुयायाक्विल क्या है? देखो ये है अपना इक्वाडोर, बड़ा ही सुंदर है, हाँ सुंदर तो बहुत है। इस इक्वाडोर में आप देख सकते हैं यहां पर इसकी राजधानी क्योटो। अब इधर पे महानो ओ महानो, इधर देखो, यहाँ पे, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक बंदरगाह है, यहाँ पर एक पोर्ट सिटी है जिसका नाम क्या है? गुयायाक्विल। गुयायाक्विल, गुयायाक्विल क्या नाम है? G U A Y A Q U I L, Guayaquil. क्या है ये? ये एक बंदरगाह है, ये एक पोर्ट सिटी है, बंदरगाह है, बंदरगाह किसके किनारे पर? यहाँ है तो सीधी बात है कि प्रशांत महासागर के किनारे पर। तो इक्वाडोर के बारे में ये चीज कृपा करके याद करना। अब वीडियो ज्यादा लंबी हो जाती है तो आपके नखरे शुरू हो जाते हैं। अभी तो बीस ही मिनट की हुई है, अभी कम से कम दस मिनट की और हम रख सकते हैं ना। अब आधे घंटे की वीडियो तो देख ही सकते हो। चलो अब इसके बारे में चीजों को लिख लिया जाए तो बेटर है। यहां बनेगा क्या? कोशिश करते हैं बनाने की। तुम थोड़ा सा खिसकोगे? चलो खिसक जाओ तने किधर, वेरी गुड। तुम खिसकोगे? हम्म, तुम भी खिसक जाओ तने किधर। अब कोशिश करते हैं यहां पर लिखने की। तो हम लोगों ने क्या देखा? यहां पर हम लोगों ने एक देश देखा जिसका नाम है कोलंबिया, राजधानी बोगोटा। इसके बारे में कोई मुख्य बात है ना? का प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर दोनों से सीमा साझा करता है। उसके बाद एक महत्वपूर्ण देश देखा हमने जो कि अच्छा खासा न्यूज में है, और वो कौन है दोस्तों? वो है इक्वाडोर। इसके बारे में अभी हम आपको एक और महत्वपूर्ण बात बताएंगे। इक्वाडोर की जहां तक बात है, इसकी राजधानी क्या है? क्योटो। इसकी राजधानी क्योटो नहीं है, क्या है? क्योटो। क्योटो नहीं है, क्या है? क्योटो। तो आप देख सकते हैं इसकी राजधानी क्या है? क्योटो। क्योटो नहीं है, क्या है? क्योटो। और यहां पर जो हम लोगों ने एक बंदरगाह देखा है, जो एक पोर्ट सिटी देखी है, वो क्या है? गुयायाक्विल, गुआयाक्विल, गुआयाक्विल। ठीक है, चल लिख देते हैं इस चीज को। अरे रबड़ दे दे रे बाबा, मिल गई।
क्योटो। और यहाँ पर हमने एक बहुत महत्वपूर्ण पोर्ट देखा, एक बहुत ही महत्वपूर्ण बंदरगाह देखा। उस बंदरगाह का नाम क्या है? गुआ या क्विल। अच्छा मुझे मत घूरो, मैंने नहीं रखा ये नाम, ठीक है? मैं नाम रखती तो राम बंदरगाह रखती ना। तो आप देख सकते हैं, इसके अलावा हमने यहाँ पर क्या देखा? इसके अलावा हमने यहाँ पर एक द्वीप देखा जिसका नाम क्या है? गैलापगोस आइलैंड, गैलापगोस द्वीप। ठीक, चलिए अब इक्वाडोर के बारे में आपको हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण वाली बात बताना चाहते हैं, और वो कौन सी बात है दोस्तों? वो महत्वपूर्ण वाली बात ये है कि ये जो हमारा साउथ अमेरिका है ना, इसमें आपको एक बहुत बड़ा देश दिखाई देता है जिसका नाम है ब्राजील। ब्राजील। अब जहां तक कहानी है ब्राजील की, सो दोस्तों जितने भी देश है ना, ये सब ब्राजील से सीमा साझा कर रहे हैं साउथ अमेरिका के, पर दो को छोड़ के। और वो दो कौन है? देखो ये है ब्राजील, इसके बारे में पढ़ेंगे हम। अब ये जो ब्राजील है ना, ये ब्राजील क्या कर रहा है? ब्राजील की सीमा सबसे साझा हो रही है इस फ्रेंच गुयाना से, इस, इस सूरीनेम से, इस गुयाना से, इस वेनेजुएला से, इस कोलंबिया से, इस पेरू से, इस बोलीविया से, इस अर्जेंटीना से, इस उरुग्वे से, इस पराग्वे से। बस दो देश ऐसे हैं जो कि ब्राजील से सीमा साझा नहीं कर रहे। और अगर मैं आपको बताऊं, अगर आप साउथ अमेरिका में फंस जाएं, वो भी ब्राजील के चुंगल में, तो बचने के केवल दो ही दरवाजे हैं। क्या है? दो ही डोर हैं। एक डोर है चिली, देखो आप बचना चाहते हो तो मिर्ची तो खाना पड़ेगा। एक डोर है चिली और दूसरा एक और डोर है इक्वाडोर। एक और डोर इक्वाडोर, एक और डोर, एक और डोर इक्वाडोर, एक और डोर इक्वाडोर। जी हाँ, तो चिली और इक्वाडोर ये दो ऐसे देश हैं जो कि ब्राजील से सीमा साझा नहीं करते। ठीक, चलो तो इक्वाडोर के बारे में आपको यह भी पता चल गया। अब चलते हैं दोस्तों अगले देश की तरफ, और अगला देश है प्यारा प्यारा पेरू। जहां तक कहानी है पेरू की, इसकी राजधानी है लीमा। अब पेरू में क्या कोई चीज न्यूज में रही थी? जी हाँ, वो है ये बंदरगाह। पेरू में जो चीज न्यूज में रही थी वो है ये बंदरगाह केन के। व्हाट? अब इसको, इसका जो प्रोनाउंसिएशन है आप वो चाँद के भी कर सकते हो, चाँद के करो, जो भी करो भाई, इसका नाम आपको याद रखना है कि ये बंदरगाह कहाँ है। ये बंदरगाह पेरू में है। पेरू किधर है? ये ब्राजील से सीमा साझा कर रहा है जी, बिल्कुल कर रहा है। पेरू वही जो मैं आपको इंडियन geography में एल नीनो ला नीना पढ़ाती हूँ, उसमें जो हम लोग वो पढ़ते हैं ना, और सेट नेम एल नीनो ला नीना में दक्षिण अमेरिका का तट और दूसरा ऑस्ट्रेलिया का तट, तो उसमें जो पेरू मैं पढ़ाती हूँ वो यही पेरू है। तो पेरू की कैपिटल लिख लेते हैं, खुल जा सिम से। चल अब तो खिसकाने की जगह भी नहीं दिख रही है, कोई ना, पैसा बहुत है अपने पास, बहुत अमीर है, दूसरा पेज ले लेंगे। हाँ, कौन से नंबर तक पढ़ चुके थे? सिक्स, अब सेवन। तो जहां तक कहानी है सेवन की, सेवन नंबर पे हमने अभी अभी क्या पढ़ा है? पेरू, राजधानी लीमा। पेरू में हमें जो चीज याद रखनी है, जो न्यूज में रही है, वो क्या है? वो है चैन, द करेक्ट स्पेलिंग. तो अब फिर से नहीं चल रहा, चलो। तो ये है क्या? ये असल में एक बंदरगाह है। पेरू में ये असल में एक बंदरगाह है। ये बंदरगाह काफी न्यूज में रहा था, इसलिए इस बंदरगाह का नाम याद रखिएगा चैनके का, ठीक है। इस चैन के बंदरगाह का नाम आप बहुत ही अच्छे से याद रखिएगा, क्योंकि ये काफी न्यूज में रहा था कि ये कौन से देश में है, पेरू। जैसे आपको एक साइड बंदरगाह लिख के दे सकते हैं, दूसरी साइड देश लिख के दे सकते हैं और पूछ सकते हैं कितने युग्म सही है। तो ये जो चैन के है ये बंदरगाह पेरू में है, ठीक। चलो अब दोस्तों इसके आगे की जो कहानी है साउथ अमेरिका की वो मैं कवर करूंगी अगली वीडियो में, क्योंकि वीडियो काफी लंबी हो जाती है तो फिर आप लोग थक जाते हो और बीच से छोड़ के भाग जाते हो। तो इसको पढ़ो, इसके बाद मैं अगली वीडियो में इसके आगे की कहानी सुनाती हूँ।
यार मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं कहाँ से एक अच्छा मॉक टेस्ट दूं। मुझे पता करना है कि इतनी प्रिपरेशन के बाद आज मेरी हालत क्या है, मैं ऑल इंडिया लेवल पर कहाँ स्टैंड करती हूँ, पूरा सिलेबस कब खत्म करने के बाद मुझे हर टॉपिक के क्वेश्चन बन रहे हैं या नहीं। कभी-कभी मॉक टेस्ट में ऐसे क्वेश्चन मिलते हैं, ऐसा लगता है कि यार ये तो रेलवे ग्रुप डी के लेवल के हैं, और कभी-कभी इतने टिपिकल क्वेश्चन लगते हैं कि यार इतना टिपिकल तो यूपीएससी नहीं पूछ सकता, क्या करूं मैं। ओए तू तो एक्सपर्ट एस्पिरेंट है, मेरे बारे में सोच, मैं बिगनर हूँ। तूने अपूर्वा मैम से पूरा geography पढ़ लिया है, एनवायरमेंट पढ़ लिया है, डिजास्टर मैनेजमेंट हो गया, तेरा पूरा सिलेबस एक बारी हो गया है। मुझे तो यूपीएससी के ये, ये क्वेश्चन ही समझ में नहीं आते, ये क्या है, मतलब, अ, कितने स्टेटमेंट सही है, तीन और चार, दो और तीन, केवल एक, क्या है ये। मैं तो एज अ बिगनर यूपीएससी के क्वेश्चन का पैटर्न ही नहीं समझ पा रही हूँ यार। बिगनर एक्सपर्ट, सभी तरीके के लर्नर हो जाओ अब चिंता मुक्त और अभी एनरोल करो यूसीएससी में। यूसीएससी यानी कि अनअकैडमी सिविल सर्विसेज चैंपियनशिप, सुबह 11 बजे। लेकिन अगर आप किसी कारणवश सुबह 11 बजे वाला टेस्ट ना दे पाओ ना, तो आप शाम को 5 बजे भी इस टेस्ट को लाइव दे सकते हो। और हाँ, इस टेस्ट को देने से ना केवल आप भारत के स्तर पर, इस राष्ट्र के स्तर पर अपनी रैंक का पता कर पाओगे, आप देख पाओगे कि आप कहाँ स्टैंड करते हो हमारे देश के हजारों बच्चों के बीच, बल्कि आप यूपीएससी के प्रश्नों के पैटर्न को सही तरीके से समझ भी पाओगे। क्योंकि दोस्तों, यहाँ पर ये जो प्रश्न है ये अनअकैडमी के टॉप एजुकेटर्स ने बड़ी ही बारीकी से बनाए हैं। प्राइज जीतने का मौका पा सकते हैं। तो इंतजार किस बात का है? लिंक दी गई है डिस्क्रिप्शन में, अभी एनरोल कीजिए।
Unacademy. Let's crack it.